Next question. Question says an alternating electric field of frequency uh, mu naught uh, or mu is applied across the D's uh, जिनका रेडियस r है of a cyclotron that is being used to accelerate protons uh, mass m. सवाल ये the operating magnetic field B used in the cyclotron and the kinetic energy K of the proton being uh, produced uh, by it are given by, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। अगेन cyclotron का बहुत सिंपल सवाल है, अगर आपके cyclotron के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो बहुत आराम से सवाल हो जाएगा। मैं एक बार cyclotron फिर रिवाइज करवाता हूँ आपको। तो cyclotron कुछ इस प्रकार होता है कि ये आपके cyclotron के दो डीज बने हुए हैं और इन दो डीज पे आपने यहाँ पे एक वेरिएबल पोटेंशियल डिफरेंस या फिर electric field इस तरह लगाई और उसकी वजह से आपका जो यहाँ पे चार्ज जो यहाँ रिलीज़ किया, और लेट से आपकी मैग्नेटिक फील्ड इस प्रकार है, यहाँ पे आपकी मैग्नेटिक फील्ड बी है, इधर बी, सो आपका जो चार्ज यहाँ से एक बार मूव करना शुरू किया यहाँ पे, उसके ऊपर उसको एक काइनेटिक एनर्जी मिलेगी, उस काइनेटिक एनर्जी की वजह से वो यहाँ से यहाँ इस डी के अंदर पहुँचेगा और जैसे इस डी के अंदर पहुंचेगा वो उसके बाद यहाँ पे सर्कुलर टर्न लेके वापस आएगा। फिर यहाँ पे जैसे ही पहले हमने electric field ऐसे लगाई थी, जैसे वो यहाँ पहुँचा हमने electric field उसको रिवर्स कर दिया। उस केस में यहाँ पे उसको फिर एक्सेलरेशन मिलेगा, फिर वो यहाँ घूम के आएगा, फिर ऐसे एंड सिमिलरली इस तरह से आपका cyclotron का ये मोशन होएगा। ऑलराइट, सवाल ये कि जब वो cyclotron यहाँ से बाहर निकल के आएगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होएगी और इसकी आपकी मैग्नेटिक फील्ड जो आपने यहाँ लगा रखा है उसकी वैल्यू कितनी होएगी। नाउ यहाँ पे अपने को frequency जो है इस आपकी इसकी frequency F जो है वो दी हुई है। हाँ, frequency F, अच्छा यहाँ इन्होंने म्यू दी है बट मैं यहाँ पे जानबूझ के F यूज़ करूँगा जिससे आप V और म्यू के बीच कंफ्यूज ना हो जाएं। राइट, तो frequency F दी हुई है अपने को यहाँ पे। ये बात अपने को पता है कि ओमेगा जो है आ, लिखते हैं Q B divided by M. इसी को अगर हमें frequency में कन्वर्ट करना होगा तो इसको हम लिख सकते हैं two pi F will be equal to Q B divided by M, यानी कि आपकी frequency F जो है आ, वो आ गई Q B divided by two pi M, two pi M. Now इसके बेसिस पे अगर हम इससे डिराइव करें या अगर इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट करें, यहाँ पे अपने को एम दिया हुआ है, एफ दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है, बी की वैल्यू अपने को बतानी है, which implies आपके बी की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वैल्यू आ जाएगी टू पाई एफ, ये सब ऊपर आ जाएगा, two pi F multiplied by M divided by Q. तो ये आपकी ऑपरेटिंग frequency हो गई, ये आपकी बी की वैल्यू आ जाएगी। सेकंड चीज़ जो यहाँ हमसे पूछी है वो है कि जब ये बाहर निकलेगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। नाउ काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए हम ये काम करेंगे कि ये जो आपका इस मैग्नेटिक फील्ड में जो आपका पार्टिकल घूम रहा है उस पार्टिकल की जो आपकी आ, उसके ऊपर जो फोर्स लग रहा होगा सेंट्रीपिटल फोर्स, उस सेंट्रीपिटल फोर्स की वैल्यू होगी M V square by R.
और इस M V square by R को आप यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड के बराबर कर सकते हैं। मैग्नेटिक फील्ड उसका आ जाएगा क्यू वी बी। अगेन यहाँ पे वी आपकी वेलोसिटी है और म्यू नहीं है, इसलिए हमने म्यू और वी में कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हमने frequency को एफ यूज़ किया है। ये आपकी वेलोसिटी आ जाएगी। सो इस बेसिस पे हम कह सकते हैं एक we cancel हो जाएगा। सो इस बेसिस पे हम कह सकते हैं इस we velocity की वैल्यू हो जाएगी आपकी Q B R divided by M. ये आपकी वी की वेलोसिटी हो गई, आ, ये वी की वैल्यू हो गई। नाउ इसी को अगर हमने काइनेटिक एनर्जी में लिखना हो, सो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी को हम लिखते हैं हाफ एम वी स्क्वायर। यहाँ पे बस ये वैल्यू डाल के अपने को आंसर मिल जाएगा। सो ये हो जाएगा हाफ एम वी का स्क्वायर, यानी कि हो गया Q square B square divided by R का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एम का स्क्वायर। नाउ अपने को जो चार ऑप्शन दे रखे हैं वो चार ऑप्शन frequency के टर्म में दिए हुए हैं। सो यहाँ पे अगर हम नोटिस करें Q B divided by two pi M जो है ये आपका uh, uh, इसको हम frequency के टर्म में लिख सकते हैं। तो क्यू बी बाई एम इसको हम frequency के टर्म में लिख सकते हैं। सो आपका काइनेटिक एनर्जी जो आ जाएगा ये हो जाएगा क्यू बी बाई एम आपका टू पाई एफ के बराबर होता है, तो इसकी वैल्यू आ गई one by two M multiplied by two pi F का square multiplied by R square. So इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा फोर पाई एफ स्क्वायर, एक टू कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा two pi, two pi multiplied by F का square multiplied by M multiplied by R square. ये आपकी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू हो जाएगी। राइट, एक ही यहाँ पे इस पाई के ऊपर भी स्क्वायर आएगा, so two pi square F square M R square. So based on this हम कह सकते हैं कि अपना option number C would be the right answer.